यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
ओम शांति। Godlywood Studio द्वारा प्रस्तुत अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। परमपिता परमात्मा को सभी दाता, विधाता, वरदाता कहकर पुकारते हैं और ईश्वरीय प्राप्तियों के आधार पर मनुष्य आत्माएं भी कोई दानी, कोई महादानी और कोई वरदानी बन जाती हैं। दानी, महादानी और वरदानी आत्माओं के मुख्य लक्षण व विशेषताएं क्या हैं, आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा समझेंगे और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता brahma kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। भाई साहब, आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
ओम शांति।
भाई साहब, आज हम बात करेंगे 5 मई 77 के महावाक्यों पर, जिसका टॉपिक है वरदानी, महादानी और दानी आत्माओं के लक्षण। परमात्मा कहते हैं कि वरदाता बाप अपने वरदानी, महादानी और दानी बच्चों को देख रहे हैं, जिन्होंने स्वयं को सर्व खजानों से संपन्न किया है। वह है वरदानी बच्चे। जिन्होंने सर्व खजानों से स्वयं को संपन्न नहीं किया है, लेकिन थोड़ा बहुत यथाशक्ति जमा किया है, वह है महादानी। जिन्होंने जमा नहीं किया लेकिन अभी-अभी मिला, अभी-अभी लिया और उसी समय जो कुछ लिया वह दिया, वह है दानी आत्माएं। जो जमा नहीं करते लेकिन कमाया, कुछ खाया, कुछ दिया, ऐसे तीन प्रकार के बच्चे बाप देख रहे हैं।
परमात्मा अपने बच्चों की क्वालिटीज़ को वर्णन कर रहे हैं।
जी।
महादानी, वरदानी और दानी, तीन प्रकार के बच्चे नंबरवार सभी हैं। वरदानी वो हैं जो बहुत सब शक्तियाँ, सब खजाने अपने पास जमा करके फिर दूसरों को दे रहे हैं। दानी आत्माएं जमा करती हैं, लेकिन संपूर्ण सब प्रकार की शक्तियाँ उनके पास नहीं हैं। जितनी हैं उतनी दूसरों को सेवा में दे रहे हैं, लगा रहे हैं। और दानी को मिलता है उसी समय ग्रहण करते, जितना मिला उतना बांट देते देते जाते हैं। तो तीन प्रकार के बच्चे परमात्मा ने वर्णन किए।
हम सबको खुद को चेक करना चाहिए, क्योंकि दाता ने वरदाता बन करके हम सब कुछ सब कुछ दिया है।
जी।
सब प्राप्तियां हैं हम सबके पास, लेकिन हमारे पास जमा कितनी हैं और जमा करके हम दूसरों को सेवा में कहाँ तक दान कर रहे हैं। तो वरदानी स्टेज नंबर वन स्टेज है, महादानी सेकंड नंबर की स्टेज है और दानी स्टेज थर्ड नंबर की स्टेज है।
जी।
तो नंबर वार सभी बच्चे हैं, कोई दानी है, कोई महादानी है और कोई वरदानी है।
बिल्कुल। परमात्मा कहते हैं कि वरदानी बच्चे स्वयं के जमा किए हुए खजानों को, अर्थात स्वयं की शक्ति, स्वयं के गुण द्वारा, स्वयं के ज्ञान खजाने द्वारा, निर्बल आत्माओं को वरदान द्वारा हिम्मत उल्लास की शक्ति और खुशी का खजाना अपने सहयोग की शक्ति से देकर उन कमज़ोर को शक्तिशाली बना देते हैं।
क्योंकि उनके पास इतना है जो दूसरों को मदद कर सकते हैं। परमात्मा अपने वरदानी बच्चों को देख रहे हैं कि जो भी उनके सामने कमज़ोर आत्माएं आती हैं, उनको अपना अनुभव सुना करके, उनको कुछ शक्ति दे करके, गुण दे करके उनको भी कमज़ोर से शक्तिशाली बना देती हैं, उमंग उत्साह भर देती हैं। तो सहयोग देना, किसी को समय पर साथ दे देना और उनको कोई भी कमजोरी उनकी भुला देना, ये वरदानी आत्माएं कर सकती हैं।
बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं कि महादानी पुरुषार्थ कराने की युक्तियां या उल्लास उमंग में लाने की युक्तियां बताते हुए कमज़ोर आत्माओं द्वारा पुरुषार्थ कराने के निमित्त बनते हैं, स्मृति दिलाते हुए समर्थी में लाने के निमित्त बनते हैं। अपने शक्तियों का सहयोग नहीं दे पाते, लेकिन रास्ता स्पष्ट दिखाने के निमित्त बनते हैं। ऐसे करो, ऐसे चलो, इस तरह मार्गदर्शन कराने के निमित्त बनते हैं।
दूसरों को रास्ता दिखाना ये भी श्रेष्ठ कार्य है।
जी।
तो परमात्मा कहते हैं सहयोग नहीं दे सकते, उनको आगे बढ़ाने में कोई दूसरी मदद नहीं कर सकते, लेकिन रास्ता बता सकते हैं, ऐसे करोगे तो ऐसी प्राप्ति आपको होगी। इसलिए परमात्मा कहते हैं वो मार्गदर्शक बन सकते हैं, सहयोगी नहीं बन सकते। वरदानी आत्माएं सहयोगी बनती हैं और जिनके पास है दूसरों को दे रहे हैं, मदद कर रहे हैं, लेकिन सहयोग के रूप में नहीं, सिर्फ रास्ता बताने तक कि आप ऐसे करोगे तो ऐसे अनुभव कर सकते हो, ये प्राप्ति आपको हो सकती है।
जी।
परमात्मा महादानी आत्माओं को मार्गदर्शक का टाइटल दे रहे हैं। तो मार्ग बता सकते हैं, लेकिन ऐसे नहीं हाथ पकड़ के ले जाएं, साथ दें, सहयोग दें, ऐसा नहीं कर सकते, वो वरदानी ही कर सकते हैं।
जी। जी।
परमात्मा कहते हैं कि दानी बच्चे जो सुना, जो अच्छा लगा, जो अनुभव किया, वह वर्णन द्वारा आत्माओं को बाप तरफ आकर्षण करने के निमित्त बनते हैं। लेकिन मार्गदर्शन कराने वाले व अपने शक्तियों के सहयोग द्वारा किसी को श्रेष्ठ बनाने वाले महादानी नहीं बन सकते।
ऐसी आत्माएं वर्तमान समय बहुत निकल रही हैं। कोई को कुछ अच्छा लगता है, दूसरों को कहते हैं आपको भी सीखना चाहिए, आपको भी यहाँ जाना चाहिए, लेकिन खुद भी इतना ऊंचा नहीं बन सकते, उतनी शक्ति नहीं है और दूसरों को भी बना नहीं सकते, लेकिन आकर्षण कर सकते हैं। भाई ये ज्ञान बहुत ऊंचा है, यहाँ पर स्वयं भगवान पढ़ा रहे हैं, सब बातें बता करके जो कुछ अनुभव थोड़ा बहुत किया है वो दूसरों को बता करके उनके अंदर प्रोत्साहित कर सकते हैं, उनको परमात्मा की तरफ आकर्षित कर सकते हैं, लेकिन उनके मार्गदर्शक बने या उनके लिए सहयोगी बन जाएं, उसमें वो कमी रह जाती है।
बिल्कुल, और इसीलिए परमात्मा कहते हैं तो पहला नंबर है सहयोग देने वाले, दूसरा मार्गदर्शन कराने वाले, तीसरा मार्ग बताने वाले। अब तीनों में से अपने आप को देखो कि मैं कौन, क्योंकि रियलाइजेशन करना है किसको? सेल्फ को। सेल्फ रियलाइजेशन, यही कोर्स चल रहा है जिससे अब तक जो कमी रह गई है उससे स्वयं को लिबरेट कर सकेंगे।
परमात्मा अपने बच्चों को वरदानी स्टेज तक ले जाना चाहते हैं, इसलिए कहते हैं सेल्फ रियलाइज करो कि मैं दूसरों को सिर्फ मार्ग बता रहा हूँ या मार्गदर्शक बन करके उसको पार ले जा रहा हूँ या और सहयोग दे करके उसकी कमी कमजोरियों को समाप्त कर पा रहा हूँ। तो ये तीनों स्टेजेज में मैं कहाँ पर हूँ, सेल्फ को खुद देखेंगे तो पता चलेगा, क्योंकि दूसरा मुझे नहीं परख सकता है कि मैं कहाँ तक हूँ, हमें खुद को खुद परखना पड़ेगा। तो परमात्मा कहता है चेक करो, और अगर दानी स्टेज तक पहुँचे हो, सुना, अनुभव किया, दूसरों को सुना दिया, मार्गदर्शक नहीं बन सके, तो उस स्टेज तक पहले आ जाओ और फिर अपनी संपूर्ण स्टेज जो है जिसमें भरपूरता है, वरदानी स्टेज, जिससे सहयोगी बन सको, उस स्टेज को प्राप्त कर लो। तो हमें बहुत अंदर जाके सेल्फ रियलाइज करना होगा और सेल्फ रियलाइज किया तो अपने को हम चेंज कर सकते हैं।
जी। सब ऊपर उठने का तरीका क्या है? मतलब दानी से महादानी और महादानी से वरदानी बनने।
पहले महसूस करें कि ये शक्ति मेरे पास कम है, मैं अनुभव किया है लेकिन अभी तक इतनी अथॉरिटी नहीं आई है, जो पाया है वो दूसरों को देते जा रहे हैं।
जी।
उसके लिए कुछ समय अपने को दें, अपने आप को पढ़ाएं कि भगवान ने स्वयं हमें इतना सब कुछ दिया है, हम।
दे रहे हैं दूसरों को, लेकिन हम उसके अनुभव की अथॉरिटी नहीं बने। तो अपने आप से जब हम बातें करेंगे एकांत में बैठ करके, तो हम दानी से महादानी स्टेज तक पहुंच सकते हैं। और महादानी की स्टेज के बाद है दूसरों आत्माओं को मदद करना, सहयोग देना, कमजोरियों को समाप्त करने में उनको सहायता देना, वो स्टेज लास्ट के स्टेज है।
जी।
लेकिन उसको पाने के लिए हमें एकांत में बैठ करके अपने आप को महसूस करना चाहिए कि मुझे कहाँ तक सर्व प्राप्तियाँ हुई हैं और उनसे मैं अपने आप को कहाँ तक अनुभव करता हूँ कि मैं भरपूर हूँ।
जी जी, जो देना है वो सूक्ष्म प्राप्तियां हैं, स्थूल की बात नहीं है।
स्थूल इसमें कोई बात नहीं है, क्योंकि ये आंतरिक शक्तियाँ हैं।
जी।
आत्मा इस समय मन से कमज़ोर हो गई है, मन दुर्बल हो गया, उसको शक्तिशाली बनाने की बात है।
हम्म।
तो ज्ञान, गुण, अनुभव जो कुछ हमने प्राप्त किया है, केवल प्राप्त किया और दूसरों को सुना दिया, उसकी अथॉरिटी नहीं बने।
हम्म।
परमात्मा चाहता है कि आप अनुभव की अथॉरिटी बन जाओ, पहले खुद अनुभव करके अचल अडोल स्थिति में स्थित हो जाओ।
हम्म।
सिर्फ सुना, अनुभव किया, दे दिया दूसरों को, अथॉरिटी नहीं बने। तो उसके लिए हमें अपनी स्टेज को चेक करना चाहिए और चेक करने के बाद अपने को कुछ समय दे करके दानी से महादानी स्टेज तक हम आ जाएं, मार्गदर्शक बने, दूसरों को रास्ता दिखाने के सहयोगी बने।
जी। हम्म, हम्म।
और साथ साथ फिर वरदानी स्टेज आएगी जब बिल्कुल हम भरपूर होंगे, संपन्न होंगे, सर्व शक्तियों से, सर्व अनुभवों की अथॉरिटी बन जाएंगे, तब हम दूसरों को कहेंगे इस कमजोरी को इस तरह से आप समाप्त कर सकते हो।
जी।
ये आपके अंदर जो है, ये संस्कार को इस तरह से जीता जा सकता है। अनुभव के आधार से जब हमारे पास वो शक्ति है और हमने आप अपने आप को उस तरह से भरपूर किया है, तब हम दूसरों को मदद कर सकते हैं।
बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं कि जैसे बाप लिबरेटर, वैसे बच्चे भी मास्टर लिबरेटर हैं, लेकिन पहले सेल्फ लिबरेटर बनेंगे तब औरों को भी लिबरेट कर अपने स्वस्वरूप और स्वदेश के स्वमान में स्थित कर सकेंगे।
लिबरेटर माना हमें अपनी कमी कमजोरियों से स्वयं को लिबरेट करना है। अपने जो संस्कार हैं, अपनी जो आदतें बनी हुई हैं, कई ऐसी पुरानी आदतें नेचुरल नेचर के रूप में चलती रहती हैं, उनसे स्वयं को लिबरेट करना है। जब हम खुद अपने को लिबरेट कर लें, उनसे मुक्त हो जाएंगे, तब हम दूसरों को लिबरेटर बन करके लिबरेट कर सकेंगे, उनको भी उसे छुड़ा सकेंगे। तो परमात्मा जैसे लिबरेटर बन करके आया है, हम सबको पुराने आदतों से, विकारों से मुक्त कर रहे हैं, ऐसे ही अपने बच्चों को अपने समान बनाना चाहते हैं कि मेरे बच्चे दूसरों के लिए लिबरेटर बने, लेकिन पहले अपनी कमी कमजोरियों से लिबरेट हो जाएं।
बिल्कुल। परमात्मा कहते हैं कि आजकल के वातावरण में हर आत्मा किसी न किसी बात के बंधनवश है।
चारों ओर की आत्माएं कोई तन के दुख के वशीभूत, कोई संबंध के वशीभूत, कोई इच्छाओं के वशीभूत, कोई अपने संस्कार जो कि दुखदाई संस्कार हैं, दुखदाई स्वभाव हैं, उनके दुख के वशीभूत, कोई प्रभु प्राप्ति न मिलने के अशांति में भटकने के दुख वशीभूत, कोई जीवन का लक्ष्य स्पष्ट न होने के कारण परेशान, कोई पशुओं की तरह खाया पिया जीवन बिताया लेकिन फिर भी संतुष्टता नहीं, कोई साधना करते, त्याग करते, अध्ययन करते फिर भी मंजिल को प्राप्त नहीं होते, पुकारने चिल्लाने के ही दुख के वशीभूत। ऐसे अनेक प्रकार के बंधनवश, दुख अशांति के वश आत्माएं अपने को लिबरेट करना चाहते हैं।
वर्तमान समय अगर इस कलयुग के अंदर जो परमात्मा ने दृश्य प्रस्तुत किया है, अगर देखा जाए किसी के पास भी बैठो, किसी के भी बात सुनो, कुछ न कुछ दुख दर्द है जैसे उसके अंदर भरा हुआ है, और अचानक अगर उससे कोई बात कहने लगो तो वो दुख दर्द प्रकट होने लगते हैं, दिखाने लगता है कि मेरे को संबंध का। वर्तमान समय संबंधों में बहुत दुख है। एक तो तन का तो है ही, लेकिन संबंध बनाए हैं और संबंधों में विश्वास की कमी के कारण, फेथ की कमी के कारण ऐसा टकराव पैदा हो जाता है जो संबंध स्थायी रूप में साथ नहीं देते। संबंधों का दुख बहुत ज़्यादा, तन का दुख बहुत ज़्यादा, कई प्रकार की इच्छाएं मनुष्य की बढ़ती जा रही हैं। एक चीज़ देखता है ये बहुत अच्छी है, उसकी पूर्ति हो जाती है, फिर दूसरी और इच्छा पैदा हो जाती है।
हम्म।
किसी न किसी प्रकार से कोई न कोई आत्मा इस समय बंधन में बंधी हुई है।
जी।
कोई संस्कारों के बंधन में है, कोई भक्ति पूजा कर रही है लेकिन कुछ प्राप्ति नहीं हो रही है, कोई तो जीवन ऐसे ही व्यतीत करें जब खाया पिया सोया।
हम्म।
तो परमात्मा वो पूरे दुख धाम का एक दृश्य हमारे आगे प्रस्तुत कर रहे हैं कि चारों तरफ से हर आत्मा किसी न किसी बंधन में बंधी हुई है और बंधन के कारण वो दुखी है।
हम्म।
ऐसी आत्माओं को इससे लिबरेट करना ये परमात्मा का कार्य है। लेकिन परमात्मा अपने बच्चों को सहयोगी बना रहे हैं कि ये मेरे बच्चे अगर सहयोगी बन जाएं तो इस दुख धाम को, बहुत बड़ी दुख की दुनिया है, इस दुख धाम में कई आत्माएं जो बहुत दुखी हैं, परेशान हैं, बंधन में हैं, उनको उनसे मुक्त कर सकते हैं।
जी। बिल्कुल।
तो इसलिए हम सबको परमात्मा मास्टर लिबरेटर का टाइटल देते हैं।
और इसलिए परमात्मा कहते हैं कि ऐसे अपने आत्मा के नाते भाइयों को दुखी देख रहम आता दिखाई देता है। आत्माओं के दुखमय जीवन को कोई सहारा नहीं मिल रहा है, देखने आता है वह अपने में बिजी हो।
कई बार ऐसी आत्माएं बहुत पुकारती हैं और जब कभी संबंध संपर्क में आती हैं तब पता पड़ता है कि कितने दुख बढ़ रहे हैं। परमात्मा ने बहुत समय पहले ये महावाक्य उच्चारण किए थे, बच्चे आगे चल कर के कलयुग में दुखों के पहाड़ गिरेंगे।
तो वर्तमान समय भी वो दृश्य दिखाई देता है, हर आत्मा कहीं ना कहीं बंधन के कारण, दुखों के कारण परेशान है।
जी।
तो परमात्मा कहते हैं ये सब आपके भाई हैं, जब आप अगर मुक्त हो गए हो तो इन पर रहम करो, इनके लिए कोई ना कोई प्लान बनाओ, कुछ समय बैठ कर के इन आत्माओं को सकाश दो, मनसा द्वारा इन्हें शक्ति दो ताकि वो भी इन बंधनों से मुक्त हो सकें। तो हमें कुछ समय अपने लिए इन आत्माओं के लिए स्पेशल निकालना चाहिए, और वो तभी हम निकाल सकते हैं जब हम खुद लिबरेट हों।
जी।
अगर हम ही कहीं ना कहीं बंधे हुए हैं, संस्कारों में, स्वभाव में, इच्छाओं में, कई प्रकार की चाहनाएं अगर हमारे अंदर ही हैं, तो हम इन आत्माओं को मुक्त कैसे कर सकेंगे।
बिल्कुल।
तो परमात्मा हम सबको बहुत रहम की दृष्टि रखने की प्रेरणा दे रहे हैं, रहम दिल बनो।
जी।
और ऐसे दुख अशांति की दुनिया में आप कुछ समय तो कम से कम फरिश्ते रूप से इन आत्माओं को शक्ति दो, सकाश दो। सब तक हम पहुंच नहीं सकते, साकार में तो नहीं जा सकते हर एक के पास, लेकिन मनसा द्वारा कुछ समय एकांत में बैठ करके इन आत्माओं को इमर्ज करना और उनको शक्ति देना, स्नेह देना, सकाश देना, ताकि वो अनुभव करें कोई मेरे रक्षक हैं, कोई मुझे इन बंधनों से छुड़ाने वाले हैं। परमात्मा को तो याद कर रहे हैं, लेकिन परमात्मा चाहते हैं मेरे बच्चे अपने फरिश्ते स्वरूप से ऐसी सेवा के निमित्त बने।
बिल्कुल। परमात्मा कहते हैं कि लौकिक रीति से जीवन में बचपन का समय, स्टडी का समय अपने प्रति होता है, उसके बाद रचना के प्रति समय होता है, अर्थात दूसरों के प्रति जिम्मेवारी का समय होता है। अलौकिक जीवन में भी पहले स्वयं को परिपक्व करने का पुरुषार्थ किया, अब विश्व कल्याणकारी बन विश्व की आत्माओं के प्रति व अपने निजी परिवार के प्रति, विश्व की सर्वात्माएं आपका परिवार है, क्योंकि बेहद के बाप के बच्चे हो तो बेहद के परिवार के हो, तो अपने परिवार प्रति रहम नहीं आता।
ये हमारे अंदर बहुत ऊंची भावना होनी चाहिए क्योंकि बचपन में जब हम परमात्मा के बच्चे बने तो ज्ञान और योग से खुद को परिपक्व किया, भरपूर किया।
जी।
लेकिन जैसे लौकिक जीवन के अंदर जब बच्चे हैं तो अपने लिए स्टडी करना, अपनी शरीर को स्वस्थ रखना हर एक के लिए बचपन होता है। उसके बाद जब वो गृहस्थ में प्रवेश करते हैं, रचना रचते हैं, तो बहुत सारी जवाबदारियां आ जाती हैं। तो परमात्मा हम सबको ये स्मृति दिला रहे हैं कि अब आप सभी मास्टर रचयिता हो, पूरा विश्व आपका परिवार है, क्योंकि आप भगवान के बच्चे और ये सब बच्चे उनके हैं।
जी।
तो इसलिए इन सब के प्रति बहुत रहम दिल बनो और रहम दिल बन करके केवल अपने उन्नति के लिए ही समय नहीं दो, इन सब आत्माओं को इन दुखों से मुक्त करने के लिए कुछ समय सेवा करो, ताकि आप अपने परिवार की आत्माओं को मुक्ति और जीवन मुक्ति देने के निमित्त बन सको।
बिल्कुल। और इसीलिए भाई साहब परमात्मा कहते हैं तो अभी रहम दिल बनो, मास्टर रचता बनो, स्वयं कल्याणकारी नहीं लेकिन साथ साथ विश्व कल्याणकारी बनो। अपने जमा की हुई शक्तियों व ज्ञान के खजाने को मास्टर ज्ञान सूर्य बन, वृत्ति, दृष्टि और स्मृति के अर्थात शुभ भावना के श्रेष्ठ संकल्प द्वारा अपने जीवन में गुणों की धारणाओं द्वारा, इन सब साधनों की किरणों द्वारा अशांति को मिटाओ।
ये मास्टर ज्ञान सूर्य की जो स्टेज है, जैसे सूर्य का निकलना सबसे पहले अंधकार समाप्त हो जाता है। जब उसकी किरणें तेज होने लगती हैं तो कई प्रकार का परिवर्तन प्रकृति के अंदर स्वतः आने लगता है।
जी।
तो परमात्मा कहते हैं सूर्य आज आपकी रचना इतनी बड़ी सेवा कर रहा है, आप बच्चे मास्टर ज्ञान सूर्य हो और ज्ञान सूर्य बन करके दृष्टि से, वृत्ति से, स्मृति से, अपनी शुभ भावनाओं की किरणों से इन आत्माओं को सकाश दो, मदद करो, ताकि उनके अंदर जो कमियां हैं, जो किचड़ा है, जो कमजोरियां हैं, वो समाप्त हो जाए।
जी।
तो ये स्टेज मास्टर ज्ञान सूर्य की तभी बन सकती है जब उस सूर्य के साथ, परमात्मा के साथ हमारा कनेक्शन है।
हम्म।
जब हम उनके साथ कनेक्ट होते हैं तो जैसे वो स्थिति सर्वशक्ति संपन्न बन जाती है और वो सर्वशक्ति संपन्न स्टेज इन आत्माओं को सामने इमर्ज करके हम अपने शुभ भावनाओं के संकल्पों की किरणें इन तक पहुंचा सकते हैं। लेकिन परमात्मा कहते हैं पहले अपने आप को इन बातों से, इन कमजोरियों से मुक्त करो।
हम्म।
अगर खुद में ही कहीं उलझे हुए हैं, कोई बंधन हमें खींच रहा है, कोई तन का बंधन खींच रहा है, कोई संबंध का बंधन खींच रहा है, कोई इच्छाएं रही हुई हैं, तो हम ये सेवा नहीं कर सकते हैं।
जी।
इसलिए हमें अपने आप को पहले मुक्त करना है और फिर अपने भाई बहनों को, अपनी जो परिवार है उसको सकाश देनी है, उनको मदद करनी है, ताकि वो आत्माएं भी दुख अशांति से मुक्त हो सकें।
बिल्कुल। परमात्मा कहते हैं कि जैसे सूर्य एक स्थान पर होते हुए भी अपने किरणों द्वारा चारों ओर का अंधकार दूर करता है, ऐसे मास्टर ज्ञान सूर्य बन दुखी आत्माओं पर रहम करो। आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं स्वयं और सेवा दोनों का बैलेंस रखो, स्वयं को भी नहीं भूलो और विश्व सेवा को भी नहीं भूलो। विश्व की परिक्रमा देना कितने समय का काम है।
विश्व के मालिक के बालक हो तो मालिक बन विश्व परिक्रमा लगाओ। जब तीनों लोकों का चक्र लगा सकते हो तो विश्व का चक्कर लगाना क्या बड़ी बात है।
वास्तव में वर्तमान समय अपने पुरुषार्थी जीवन में ऐसा दिखाई देता है, सेवाएं बहुत बढ़ रही हैं और सेवाओं में कई बार हम इतना व्यस्त हो जाते हैं जो स्वयं के लिए हम समय नहीं देते। परमात्मा ने हमें बैलेंस सिखाया है, स्वयं और सेवा। स्वयं की स्थिति अगर हमारी बिगड़ गई, सेवाएं करते करते मैंने अपने लिए समय नहीं दिया, अपनी स्थिति को जमाने के लिए कुछ समय योग ही नहीं किया, कुछ समय हम अंतर्मुखी बन करके एकांतवास नहीं किया और सेवा सेवा सेवा, तो स्थिति बिगड़ जाएगी। तो परमात्मा कहते पहले बैलेंस बनाओ, स्व सेवा फिर विश्व सेवा, और फिर विश्व की आत्माओं को इमर्ज करके सकाश दो, लाइट दो, क्योंकि विश्व कल्याणकारी स्थिति तभी कही जाएगी जब सारे विश्व की परिक्रमा लगाने का अभ्यास हो।
हम्म। जी।
और ये परिक्रमा कोई स्थूल में कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है। बहुत सुंदर उदाहरण परमात्मा ने दिया, जैसे सूर्य एक स्थान पर लेकिन ऊंचाई पर है तो पूरे ग्लोब को लाइट दे रहा है। ऐसे जितनी हमारी स्थिति ऊंची बनती जाएगी तो उस ऊंचाई की स्थिति से विश्व भ्रमण करना सेकंड का काम है।
हम्म।
जैसे सारा ग्लोब सामने इमर्ज हो गया, हम कहीं जा नहीं रहे हैं, लेकिन दृष्टि के सामने, आंतरिक वृत्तियों के सामने पूरा ग्लोब सामने आ गया। तो हमारी सूक्ष्म शक्तियाँ किरणों के रूप में सब तरफ फैल सकती हैं।
हम्म।
तो परमात्मा कहते हैं जिससे बुद्धि योग से तुम तीनों लोकों की सैर कर सकते हो, ऐसे बीच बीच में पूरे ग्लोब को इमर्ज करके ये लाइट, ये किरणें पवित्रता की, शांति की, सुख की देने की प्रैक्टिस करो।
बिल्कुल। और इसीलिए भाई साहब परमात्मा कहते हैं कि अभी बचपन के अलबेलेपन को छोड़ो, समय और शक्तियों को सेवा में सफल करो। भाई साहब आज हमने बहुत ही गहराई से समझा कि कैसे हम वरदानी की स्थिति द्वारा विश्व की सर्वात्माओं का कल्याण कर सकते हैं, कैसे स्वयं को रहमदिल बनाकर मास्टर ज्ञान सूर्य की स्थिति द्वारा विश्व कल्याण कर सकते हैं। भाई साहब स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दर्शकों, आज के एपिसोड में हमने समझा कि समय अनुसार हमें वरदाता बन अपने जमा किए हुए खजाने से निर्बल आत्माओं को शक्तिशाली बनाना है। परमात्मा ने कहा कि परमात्मा समान मास्टर लिबरेटर बनने से पूर्व हमें सेल्फ लिबरेटर बनना है, तभी हम अन्य आत्माओं को स्वस्वरूप व स्वदेश के स्वमान में स्थित कर सकेंगे। परमात्मा ने कहा कि हमें मास्टर ज्ञान सूर्य बनकर अपनी स्मृति, दृष्टि व वृत्ति द्वारा संसार में फैले हुए दुख व अशांति के अंधकार को दूर करना है।
दर्शकों, आज के एपिसोड से संबंधित यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा Email आईडी है Amulya Ratna at the rate Godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में एक और Avyakt vaani के साथ आप सभी के समक्ष हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त। ओम शांति।
मुख्य सार, वरदानी सर्व खजानों से संपन्न, स्वयं की शक्ति, गुण और ज्ञान के खजाने द्वारा निर्बल आत्माओं को सहयोग की शक्ति देकर शक्तिशाली बनाने वाले, महादानी मार्गदर्शन कराने वाले, कमजोर आत्माओं को स्मृति दिलाते हुए समर्थ बनाते हैं। शक्तियों का सहयोग नहीं दे पाते, लेकिन रास्ता स्पष्ट दिखाते हैं। दानी मार्ग बताने वाले अर्थात बाप की तरफ आकर्षण करने के निमित्त बनते हैं।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road, तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratna at Godlywood studio dot O R G. इस श्रृंखला को प्रजापिता Brahma Kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए Godlywood Studio से संपर्क करें।